तो जनाब गौर फर्माईएगा, ये मजभ चाहे तेरा हो या मेरा हो, इसके लिए नफरत ना तेरे ना मेरे दिल में भूल कर इस मजभ के दिवार, बस इंसान्य थी तेरा और मेरा धर्म हो मैं चाहे जीजस कहूं या अल्ला, मंदिर जाओं या गुरु ध्वारा मैं नमाज पढ़ू या पूजा करूं, मैं धर्म को मानू या ना मानू, क्या फरक पढ़ता है? मैं दिवाली के दिन चर्ट जाओं या इत के दिन मंदिर जाओं मैं सो कॉल दलित के साथ खाना खाऊं या मुसल्मान के साथ नमाज पड़ू तो क्या फरक पड़ता है फरक पड़ता है जनाब फरक पड़ेगा मैं सोसाइटी के सामने केरेक्टरलेस बनगी तानों की सूली पर चड़ूगी रोज रोज वो चार लोगों की बाते सुनूंगी पर वेट मैं इंसानियत की और एक कदम बढ़ाऊंगी मैं सेक्यूलरिज्म का असली मतलब समझूंगी मैं इंसानियत की और एक कदम बढ़ाऊंगी मैं सेक्यूलरिज्म का असली मतलब समझूंगी मैं इस मज़भ की दिवार को तोड़ूँगी पर फिर भी यार इससे भी क्या फरक पड़ेगा चुकि मेरे देश की हालत कुछ ऐसी है यारो सेक्यूलरिज्म, सोशलिस्ट, फेटर्निटी के चर्चे हैं हजार पर बात जब धर्न की आये तो इन्हें भाड में दालो दूसरी जाती के साथ बात जो कर लो अपनी इज़त उड़वा लो ये जाती, ये धर्न, ये मज़भ क्यों नहीं फिकवाया तुमने इसे क्यों आजमाया क्या इसे भगवान ने फरमाया जब सब धर्ती पर भगवान का बच्चा बन कर आया तो तुमने इसे दलित मुसल्मान हिंदू क्यों बनाया तो तुमने इसे यार अब तो समझा इंसानियत ये धर्म है, था और रहेगा इंसानियत ये धर्म है, था और रहेगा थैंक्यू